साइलेंस डिरेक्टर में फिर से अपनी आवाज उची उठाई थी पटोल बाबू यंग जोती को भीड हटाते हुए देख रहे थे वहाँ कोई बात थी जो उसे उससे पूछनी थी वो जल्दी से वहाँ उसके पास गए इसे पहले की मेरी बारी आए कितनी देर लगेगी भाई आप इतने हुतावले क्यों हो रहे है दादू बिजनस की इस लाइम में आपको शान्त रहना सीखना होता है इसे पहले की आपको बुलाया जाए आदा गंटा और लग जाएगा कोई बात नहीं मैं जरूर वेट रोड के पार मैं उस बगल वाली गली में हूँ ठीक है बुला लेना मुझे ठीक है दादू अगर आप वहाँ से खिसक नहीं गए तो स्टार्ट साउंड पटोल बाबू अपने पंजो के बल पर सडक पर पार करके चले गए और एक शान्त सुन सान पड़ी बगल वाली गली में चले गए अच्छी बात थी कि उसके पास थोड़ा टाइम था जबकि ये लोग रियसल्स होते हैं उसमें बिल्कुल विश्वास नहीं रखते हैं तो वो अपने आप ही रियसल्स करने लगे वहाँ असपास कोई नहीं था वहाँ आफिस की बिल्डिंग थी इसलिए वहा पास के शॉपकीपर्स वो सभी शूटिंग देखने के लिए चले गया थे पटोल बाबु ने अपना गला साफ किया और उस अपनी आवाज को अलग-अलग धंग से उसका उचारन करने लगे इसके साथ साथ उसने ये प्रैक्टिस भी कर ली कि वह फिजिकली कैसे रियक्ट करेंगे जब वहां टक्कर लगेगी किस तरह उनका चेहरा दर्द से सिकड़ेगा किस तरह वो अपनी बाहें तेजी से बाहर को निकालेंगे किस तरह उसका शरीर पेन यानि की दर्द और सर्प्राइज एक्सप्रेस करने के लिए नीचे को जुग जाएगा ये सभी उनके एक बड़ी शीशे सी बनी हुए ग्लास की बनी हुए खिड़की के सामने खड़े होकर अलग-अलग तरीकों से करके उन्होंने देखे ठीक आदे गंडे के बाद पटोल बाबु को वहां बुलाया गया अब वो पूरी तरह से अपनी एपथी यानि कि आरूची के भावना पर कंट्रोल कर चुके थे अब जो सब वो मैसूस कर रहे थे वो था एक गहरा पूर्वा भास एक एक दबा हुआ एकसाइटमेंट यह वैसी थी जो ऐसी फिलिंग थी जैसे कि कोई 20 साल पहले स्टेज पर पाउं रखने से पहले उन्हें मैसूस किया करते थे डिरेक्टर ब जानते हैं कि आपको क्या करना है उसने पूछा यह सर वरिगोड पहले मैं कहूंगा स्टार्ट साउंट रेकॉर्ड करने वाला रनिंग कहकर आंसर देगा यह आपके लिए एक सिगनल एक इशारा होगा कि आप उस पिलर से चलना शुरू करें और हीरो के लिए इशारा कि व इस तरह से हिसाब लगा लीजिए कि टककर इस जगा पर हो यहां यहां ठीक है हीरो आपकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता और लंबे कदम लेता हुआ ओफिस में चला जाता है जबकि आप ओह कहते हुए अपना दर्द जताते हैं कुछ एक पल रुकते हुए और फिर दुब बेसबरी से अपना सिर हिला कर ना कह दिया सूरज के नजदीक आता हुआ बादल का एक बड़ा टुकड़ा दिखता है उसने कहा यह सीन सूरज की रौष्णी में ही शूट करना है वन क्वेस्टिन प्लीज यस रियसल करते हुए पटल बाबु के दिमाग में एक आइडिया उसने इसे बोल ही दिया देखिए मैं सोच रहा था अगर मैं अपने हाथ में एक खुला हुआ न्यूस पेपर पकड़ लूँ और अगर उस टाइम टकर लगे जब मेरी आखे न्यूस पेपर पर लगी हो तो शायद बेरन मलिक ने उसकी बात बीच में ही काट दी पास एक व्यक्ति को कहा जिसने एक बंगाली न्यूस पेपर उठाया हुआ था क्या आप अपना न्यूस पेपर इस जेंटलमेन को देने का कश्ट कर सकते हैं सिर्फ एक शॉट के लिए थैंक्स अब आप उस पिलर के नस्देग अपनी जगा ले लेजिए चंचल क्या आप तया आ रहे हैं यह सर गुड़ साइलेंज बेरन मलिक ने अपना हाथ ऊपर को उठाया और फिर यह कहते हुए दुबारा नीचे कर दिया जस्ट अ मिनिट कैस्टो मैं समझता हूं कि अगर इस जेंटलमेन को हम एक मूच लगा दे तो इससे यह सीन और इंट्रेस्टिंग हो रहे हैं बटरफलाई बटरफलाई और इसे थोड़ा फैशनेबल बना दो मेकप करने वाला एक बुड़ा आदमी चलकर पटोल बाबू के पास गया एक डिब्बे में से एक छोटी सी ग्रे कलर की मूच निकाली और उसे पटोल बाबू की नाक के नीचे की तरफ स्पिरिट गम के साथ चिपका दिया पटोल बाबू ने कहा आई होब कि ये टकर के वक्त उतरेगी नहीं उतर नहीं जाएगी मेकप करने वाले आदमी मुस्कुराने लगा टकर अगर आप दारा सिंग के साथ कुष्टी भी करंगे ना तो भी अपनी जगह से नहीं यह लेगी पटोल पटोल बाबू ने उसे मिरर के जल्दी से एक नजर में देखा उस आदमी ने जो पकड़ा हुआ था वो बिल्कुल सची बात मूच में मूच उसे बहुत जच रही थी पटोल बाबू अपने मन ही मन में डिरेक्टर की समझदारी की तारीव कर रहे थे साइलेंस साइलेंस मूच वाले काम ने दर्शकों की तरफ से कमेंट की एक लहर सी पैदा कर दी थी जिसे बेरन मलिक की उची आवाज ने खामोश कर दिया पटोल बाबू ने देखा कि अगल बगल में खड़े ज्यादातर लोगों की आँखे उसकी तरफ लग गई थी